इसाद्दा शिरीप में हूँ जो कि रजूरी डिस्ट्रिक में है ठाना मंडी से अप्रोस्मेड़ी छे या साथ किलो मेटर होगा यहां तक हाइवे से उपर है यह साथ किलो मेटर तो यह बाबा गुलाम दीन शाह बाद शाह साब है यहां पे यह गुलाब सिंग ने कनश्ट क में तो मैं आपको दिखाता हूँ इनकी जियारत शाम का नजारा है यह यह शादा शरीफ कि राजोरी डिस्ट्रिक में है बाबा गुलाम शाब बादश्या डिस्ट्रिक राजोरी में है यह इस अप्रोस्मेटली 178 किलो मेटर्स फ्रों जमू और इस नियर्बाइ थाना 6-7 किलो मेटर्स फ्रॉम ठाना मंडी यह कनश्ट्रक्ट हुआ है 19th संचुरी में गुलाप सिंग के दोरा डिडिकेट किया है बाबा गुलाम शाब बादश्या पर यह जियारत हम उपर जा रहे है इस टाइम आपको जियारत दिखाएगे बाबा गुलाम शाब बादश्या के जियारत है उपर लेफ साइड में मजी शरीफ है ऑजदा शरी आद जाब अटारा फाईड में मुझे तक पर छाई शरीफ है इस जए उर्इंज का पेड़ है कि आपको दिखाओंगा उपर से यह विए यहांपे कबरिस्तान है शायदा शरीफ का कि आपको दिखाओंगा उपर से यह विए कि शायदा शरीफ के उपर से है शाम का नजारा है शायदा शरीफ में हैं मिश्टाइंग जो कि आप देखिए यह पहले गुलाब सिंग ने यहां पर कनस्ट्रक्ट किया है यह इसकी परानी तैमिर है यहां पर और यह नई है शायदा शरीफ के नाम से यह जाना जाती है यह जियारत जो क्विराजोरी में है और यहां पर मैं आप दिखाना चाहता हूँ यह औरेंज के पेड़ है कच्चे वाले है इसको हम लिमूब कह सकते है शाम का नजारा है यह शाबदा शरीफ का उपर का नजारा है यह यह देखें यहां पर अवरते नीचे बैठी है इस साइड से मज्जिद है और उपर से खाना दे रहा है जो कि हम अभी जाएगे और वहां पिकाएगे लंगर है यह और अवरतों के लिए अलग है और मर्दों के लिए अलग है यहां पर आप खाना भी खा सकते हो जो कि विल्कुल 24 गंटे होता है शादा शरीफ में तो अवर्दों के लिए अलग है लंगर और मर्दों के लिए अलग है यहाँ पर आप आएए जो कि रजूरी में एक मानी जियारत है तो बाबा गुलाम शाह साहब बाद्शा है यह जाते हैं इस चगा का शाहदा श्रीफ नाम है तो अभी मेरे पीछे आप जियारत दे सकते हैं यह चावल दे रहे हैं हमें यह इसके साथ दाल है देखें आप सब कहा रहे हैं यहां पर खाना अलंगर है यह इसी बात है देखें पर रवांद अलसार निंगा बातना इसे सो गंट शाषा हैं यह लंगर चालो जेट चोबिस गंटे होता है लंगर चालो खाना खा के हम वापस आएं लंगर से अब हम वापस जाए गे मांचीश्रीफ इमास पढ़ेगे कासा वजबे हो है रहां तो आट पर आपने हमास इस्टेशन एडमिर्स्टेशन ब्लॉक है शादा शरीफ का और यह गेट है यहां से गाड़ी आती है गाड़ी यहां तक आती है पाइकी यह देखिया मेरी लेफ साइड से है मार्केट अब हम वापस निकलेगे मार्केट की तरह तेके शादा शरीफ की नई रामिर उसके अंदर है पुरानी का निस्ट्रक्शन उसके ओपर है नहीं यह वापस जानी का रस्ता है मेरे राइट साइड में आप देख सकते हैं पर यह सोते हैं तो क्यों फ्री है यहां पर मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ जो यहां पर उड़ेते बैठी है वन चैस वापस नियरा मार्केट की तरह में कर देखिए आप गेस्ट हाउस भी है यहां पर इनके एड्मिस्ट्रेशन के वहां पर आप कमरा ले सकते हों और जो मैंने आपको उपर दिखाया था वो जो चाहेगा वो वहां पर सो सकता है और वहां पर लंगर चलता है जो 21 गंटे फ्री है जिसको मर्जी है वो देता है जिसको मर्जी नहीं है वो नहीं देता है बहुत मेंटेनेट है यह शादा शरीफ बिलकुल हमारे राइट साइड से इसका वाटर भी आ पानी आ रहा है एक कनल के थ्रू पारक है मैंटेने यहां पर श्यांप के समय आप बैठ सकते हैं यहां पर मैंटेलिट फर्मवारे है बीच में ते विचू जो जो बता है मारकेट असकून ते विचू यह देखिया आप मैंटेन के लिफ सैड में बिलकुल अमनुकिन आप जाब सकते हो शांके टाइम हम अभी मारकेट यहेत इसके बेलकुल आप देख सकते हो कितना बड़ा घ्यास्ट हौस है यह पेड़ है और वहां पर आप कमरे ले सकते हैं और गाडिया पाड कर सकते हैं वहां नाइट स्टे के लिए अच्छी जगा है यह मार्केट है यह शारदा शरीफ का शाम का नजारा है हम जा रहे हैं पार्किंग की तरफ वहीं से आपको कमरा भी मिलेगा गेस्ट हाउस और उपर अस्तान जाने का रस्ता भी है वहीं से यह जजाओ कि तरफ नाउस तरफ नाउस पार्किंग कुछा यहा भी मिलेगा है